स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। आज हम Jcert Class 8 विज्ञान के पाठ पाँच जंतुओं में जनन के कंप्लीट चैप्टर को एक्सप्लेन करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि इस चैप्टर में हमें क्या क्या पढ़ना है। तो इसमें सबसे पहले, क्या जनन जीवों की उत्तरजीविता के लिए आवश्यक है? इसका उत्तर है, देखिए, हाँ, जनन की प्रक्रिया इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। जिस प्रकार पाचन, परिसंचरण, श्वसन एवं वृद्धि आदि प्रक्रियाएं प्रत्येक जीव की उत्तरजीविता के लिए आवश्यक है, उसी प्रकार जीवों में जनन का विशेष महत्व है, क्योंकि यह एक जैसे जीवों का पीढ़ी निरंतर, पीढ़ी दर पीढ़ी निरंतरता बनाए रखना सुनिश्चित करता है। अगला है जरायुज एवं अंड प्रजनक जंतु। जो जंतु अपने जैसे शिशु को जन्म देते हैं उन्हें जरायुज कहते हैं तथा जो जंतु सीधे शिशु को जन्म ना देकर अंडे देते हैं उन्हें अंड प्रजनक कहते हैं। अगला हमें पढ़ना है जीवों में जनन की विधियां। तो जीवों में जनन की दो प्रकार की विधियां होती है, एक होता है अलैंगिक जनन और दूसरा लैंगिक जनन। तो इसमें सबसे पहले हम अलैंगिक जनन को पढ़ते हैं। इस प्रकार के जनन को जिसमें केवल एक ही जनक नए जीव को जन्म देते हैं अलैंगिक जनन कहलाते हैं। अलैंगिक जनन की कुछ कुछ विधियां हैं, जैसे देखिए इसमें मुकुलन है। हाइड्रा जैसे कुछ प्राणी पुनर्जनन की क्षमता वाली कोशिकाओं का उपयोग मुकुल के लिए उत्पन्न करते हैं। हाइड्रा में कोशिकाओं के नियमित विभाजन के कारण एक स्थान पर उभार विकसित हो जाता है। यह उभार मुकुल वृद्धि करता हुआ नन्हे जीव में बदल जाता है तथा पूर्ण विकसित होकर जनक से अलग होकर स्वतंत्र जीव बन जाता है। अगला विधि है द्विखंडन। अमीबा एक कोशिकीय जीव है। जनन क्रिया के समय अमीबा के केंद्रक के दो भाग हो जाते हैं। इसके बाद कोशिका भी दो भागों में बंट जाती है, जिससे प्रत्येक भाग में एक एक केंद्रक होता है। परिणाम स्वरूप एक जनक से दो अमीबा बनते हैं। इस प्रकार का अलैंगिक जनन जिसमें एक जीव विभाजित होकर दो संतति उत्पन्न करता है द्विखंडन कहलाता है। जनन की दूसरी विधि है अलैंगिक जनन। इस प्रकार का जनन जिसमें नर तथा मादा युग्मक का संलयन होता है उसे अलैंगिक जनन कहते हैं। आगे है मानव में जनन प्रक्रिया। मानव जनन अंग। पौधों की तरह मानव में भी पुरुषों तथा स्त्रियों में अलग अलग जनन अंग होते हैं। इसमें आगे है नर जनन अंग। नर जनन अंगों में एक जोड़ा वृषण, दो शुक्राणु नलिका तथा एक शिश्न लिंग होते हैं। वृषण नर युग्मक उत्पन्न करते हैं जिन्हें शुक्राणु कहते हैं। यह शुक्राणु अत्यंत सूक्ष्म एकल कोशिका होती है जिसमें एक सिर, एक मध्य भाग एवं एक पूंछ होती है। वृषण एक साथ लाखों शुक्राणु उत्पन्न करते हैं। हर शुक्राणु में कोशिकाओं के सामान्य संगठन पाए जाते हैं। अगला है मादा जनन अंग। मादा जनन अंग में एक जोड़ी अंडाशय, अंडवाहिनी तथा गर्भाशय होता है। अंडाशय मादा युग्मक उत्पन्न करते हैं जिसमें अंडाणु, जिसे अंडाणु कहते हैं। स्त्रियों में प्रति माह दोनों अंडाशयों में से किसी एक अंडाशय में से एक विकसित अंडाणु निकलकर गर्भाशय के समीप अंडवाहिनी में पहुंचता है। अंडवाहिनी निकल नीचे की ओर गर्भाशय में खुलती है जहां शिशु का विकास होता है। अंडाणु भी एकल कोशिका है।
अगला है निषेचन। जनन प्रक्रम का पहला चरण निषेचन है, जिसमें स्त्री के अंडाणु और नर के शुक्राणु का संयोजन होता है। अंडाणु तथा शुक्राणु के संलयन को ही निषेचन कहते हैं। अगला है युग्मनज क्या होता है? इसका उत्तर है, निषेचन के फलस्वरूप युग्मनज का निर्माण होता है। यह युग्मनज विकसित होकर एक जीव का निर्माण करता है। एक जीव के निर्माण में अंडाणु तथा शुक्राणु का संलयन होता है, जिसके कारण बच्चे में कुछ लक्षण माँ से तथा कुछ पिता से वंशानुगत होते हैं। अगला है निषेचन के प्रकार। निषेचन दो प्रकार के होते हैं। पहला आंतरिक निषेचन, वह निषेचन जिसमें अंडाणु और शुक्राणु का संलयन मादा के शरीर के अंदर होता है, आंतरिक निषेचन कहलाता है। जैसे मनुष्य, गाय, कुत्ते तथा मुर्गी इत्यादि। अनेक जंतुओं में आंतरिक निषेचन होता है। और दूसरा है बाह्य निषेचन। इस प्रकार का निषेचन जिसमें नर एवं मादा युग्मक का संलयन मादा के शरीर के बाहर होता है, बाह्य निषेचन कहलाता है। या मेंढक, मछली और स्टारफिश जैसे जलीय प्राणियों में होता है। अगला है भ्रूण का परिवर्धन। निषेचन के परिणाम स्वरूप युग्मनज बनता है, जो विकसित होकर भ्रूण में परिवर्धित होता है। युग्मनज लगातार विभाजित होकर कोशिकाओं के गोले में बदल जाता है। पश्चात कोशिकाएं समुत्कृत होने लगती है तथा विभिन्न ऊतकों और अंगों में परिवर्तित हो जाती है। इस विकसित होती हुई संरचना को भ्रूण कहते हैं। अगला गर्भ का निर्माण। गर्भाशय में भ्रूण का निरंतर विकास होता रहता है। धीरे धीरे विभिन्न शारीरिक अंग जैसे कि हाथ, पैर, सिर, आंखें, कान इत्यादि विकसित हो जाते हैं। भ्रूण की वह अवस्था जिसमें सभी शारीरिक भागों की पहचान हो सके गर्भ कहलाता है। जब गर्भ का विकास पूरा हो जाता है तो माँ नवजात शिशु को जन्म देती है। अगला है शिशु से वयस्क। नवजात जन्मे प्राणी अथवा अंडे के प्रस्फुटन से निकले प्राणी तब तक वृद्धि करते रहते हैं जब तक कि वे वयस्क नहीं हो जाते। कुछ जंतुओं में नवजात शिशु वयस्क से बिल्कुल अलग दिखाई देते हैं। कुछ विशेष परिवर्तनों के साथ टैडपोल का वयस्क में रूपांतरण कायांतरण कहलाता है। अगला क्लोन क्या है? किसी संपूर्ण जीव को या उसके जीवित भाग को कृत्रिम रूप से मात्र एक जीव से विकसित करने की प्रक्रिया क्लोनिंग एवं बनने वाले जीव या उसके भाग क्लोन कहलाते हैं। एक क्लोन जिस जीव की कोशिका से तैयार किए जाते हैं उसके बिल्कुल समान गुणों वाले होते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा है हमें कमेंट में जरूर बताएं, और अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके।